क्वेशन नम्बर 78 दिसम्बर 2017 बुकलेट B का सवाल है और यह क्वेशन ट्रेड मिल की तरह है आई फ्लाइ नेट में हम लोग सब्जेट को डैप्क में पढ़ना चाहते हैं और शॉर्ट में भी हम लोग इस बात को भी फोकस करते हैं कि टाइम हमारे पास कम है और इस चीज की इंपोर्टेंस को भी समझते हैं कि टेक्टिक्स ट्रिक्स कितने इंपोर्टेंट हैं सिर्फ पढ़के जाने से एक्जाम के लिए नहीं होने वाला जो जानकारी हमें है जो नौलीच हमने कटी किया उसको यूस करना भी आना चाहिए हमें स्मार्ट अक्यूरेट फास्ट और efficient तरीके से क्यों आप में से कितने लोग ऐसे हैं जो ये feel करते हैं कि इन 145 questions को पढ़के समझने के लिए 3 घंटे का time कम है कितना time मिलना चाहिए था इस paper के लिए actually में अगर आप smart accurate है और short efficient तरीके से अपना काम कर सकते हैं अपने knowledge को apply कर सकते हैं तो आप इस question को कहीं कम time में fast solve कर सकते हैं I fly आपको यह सिखाता है कि आप इस paper को ढाई घंटे के अंदर कैसे handle कर सकते हो कैसे आप choice बना सकते हो अपनी और कैसे आप pick कर सकते हो कि आपका question paper पर दो घंटे से भी कम समय में complete हो जाए बकी बचावा एक घंटा यह उस काम के लिए है ताकि हम लोग अपने number को बढ़ा सकें लेकिन paper को hold करना हम दो घंटे के अंदर ही चाहते हैं ताकि उस दो घंटे के अंदर हम समझ जाएं कि paper में क्या क्या दिया हुआ है और बचे वे एक घंटे के अंदर हम लोग अपने number को बढ़ाने के लिए ऐसे questions pick करें जो हमारे choices को पूरा करते हो और हमारे लिए अच्छे हो iFly सरिफ knowledge gain करने के लिए नहीं है बलकि यह tactic सीखने के लिए भी है कि paper को paper वाले दिन handle कैसे करना है जो कि net exam में सबसे typical काम में से एक है question है 78 यह समझने के लिए कि microtubule dependent motor activity of a freshly purified motor protein from budding yeast a researcher set of microtubule based gliding essay in such essay where microtubules are fluorescently tagged at its positive end and researchers observed that this motor protein moved the microtubule in the direction of its plus and as shown in the diagram जो निचे दिखा रखा है उन्होंने इंटे उन्होंने statement बोल भी दिया यह कहरे है कि जो यह आपका motor protein है यह motor protein एक glass cover slip के उपर immobilize का रखा antibody के help से तो यानिकि जो आपका motor protein है यह तो कहीं जाने वाला है नहीं यह तो हमने चिपका दिया surface के उपर अभी अपने पैर आगे पीछे हिलाएगा और जो भी चीज़ यह surface के उपर चिपकी हुई है वो खिसकती जाएगी सपोज इस example के लिज़े कि अगर यह dynine motor protein को चलने दिया जाए आजाद तो यह वाक करता करता negative end की तरफ जा रहा है लेकिन अगर मैं इसको ब्लॉक कर दूँ कि यह dynine molecule मूव ना कर सके लेकिन जो microtibule है यह मूव कर सके तो जब वो motion करेगा negative की तरफ जाने के लिए तो बड़ो वैसे कि पूरा का पूरा जो पूरा जो पॉल है वो खिसकेगा आपका plus की तरफ यहां भी देखिए आप जो आपका microtibule है वो आगे की तरफ की जख रहा है इसका मतलब motor के motor protein जो है यह इनका motion opposite direction में है जैसे ट्रेड मिल पर हम लोग चलते हैं जब हम लोग ट्रेड मिल पर दोड़े होते हैं तो हम लोग आगे की तरफ प्रेश्र मार रहे होते हैं और जो प्लेटफार्म है वो backward direction जा रहा होता है सेम इसी logic का अस्तामाल कीजिए और इस motor protein को फिल कीजिए कि motor protein is not moving anywhere बट यह माइक्रोटिबूल है जो move कर रहा है और इससे आप direction देखें कि इसके move करने की direction क्या है तो यहां दिखाए दे रहा है कि इसके direction है motor protein की वो direction है plus end से minus end की तरफ जाने के लिए अगर मुझे यह diagram में सही दिखाए दे रहा है तो मुझे लग रहा है कि यह minus end है और यहां plus end है मैं इस base पर question solve कर रहा हूँ तो अगर यह plus से minus की तरफ जा रहा है तो देखें ऐसे molecule motor proteins जो plus end से minus की तरफ move करते हैं उनके नाम है dynin और जो minus end से plus की तरफ move करेंगे जैसे कि arrow indicate कर रहा है तो यह होते हैं हमारे kinesin तो kinesin है हमारे plus की तरफ move करने वाले और dynin से हमारे negative तरफ move करने वाले तो इस base पर जो newly identified motor protein है फिर वो हमारा हुआ dynin treadmill ने हमसे question solve करा दिया daily life की story है बस assume करने की बात थी इनी dive fly में इस तरह की बहुत सारी चीजों को हम देखते हैं और हम लोग यह समझते हैं कि कैसे हम लोग पढ़ाई को अपने daily life से correlate कर सकते हैं उन लोग के लिए हमारे पास week में 2-3 दिन classes हैं और जो लोग full time class करना चाहते हैं उनके लिए भी 7 दिन हमारे पास options available हैं जो लोग class join करना चाहें वो हमें whatsapp message कर सकते हैं 9013-902981 पर ifly team आपको coordinate करेगी और help करेगी class कैसे join करना है और जानकरी के लिए आप iflynetgate.com को login कर सकते हैं या फिर mail लिख सकते हैं मुझे saplingajutech at the real gmail.com पर और इन channels को subscribe किजिए और videos को like करते रहे हैं और share किजिए अपने दोस्तों के साथ facebook और whatsapp पर iFly यह आपके life में catalyst की तरह है जो आपकी efficiency को बढ़ाएगा और आपके सपनों को साकार करने में आपकी help करेगा Thank you